हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का NOLEDGE...TOP चैनल में। दोस्तों आज हम जनरल नॉलेज के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो टेंपल से रिलेटेड यानी मंदिर से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों पूछे जाते हैं जिस भी exam में, चाहे एयरफोर्स हो, navy हो, coast guard हो, एसएससी हो, जिस भी exam में जनरल नॉलेज से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आज हम उन क्वेश्चनों को डिस्कस करेंगे। और ये सीरीज रहेगी दोस्तों प्रमुख टेम्पल्स यानी मंदिरों से रिलेटेड क्वेश्चन। तो चलिए दोस्तों बिना लेट किए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। दोस्तों पहला क्वेश्चन है आपके सामने, पहला क्वेश्चन है दोस्तों कि मीनाक्षी मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो आपको इसका सही आंसर चुनना है, मदुरई में, रामेश्वरम में, असम में या उत्तर प्रदेश में। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है मीनाक्षी मंदिर मदुरई में स्थित है। तो answer A is the right answer. तो आप लोग याद रखें, अ, मीनाक्षी मंदिर जो है ये मदुरई में स्थित है, तो आप लोग इसे याद रखें। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि सूर्य मंदिर कहाँ पर स्थित है? दोस्तों ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इस पे स्टार मार्क कर लीजिए। ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि सूर्य मंदिर कहाँ पर स्थित है। तो सूर्य मंदिर दोस्तों आपका क्या मदुरई में स्थित है या गोवा में स्थित है या चेन्नई में या कोणार्क में? तो सूर्य मंदिर दोस्तों आपका कोणार्क में स्थित है। तो answer D is the right answer. आप लोग याद रखें सूर्य मंदिर कोणार्क में स्थित है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है कि उज्जैन में कौन सा प्रसिद्ध मंदिर स्थित है? मीनाक्षी मंदिर, महाकालेश्वर मंदिर, सूर्य मंदिर या सा, या, अ, सबरीमाला मंदिर। तो इसका राइट आंसर है आंसर बी। तो आप इसे याद रखें कि उज्जैन में कौन सा मंदिर स्थित है, अ, कौन, उज्जैन में कौन सा मंदिर प्रसिद्ध है? तो उज्जैन में महाकालेश्वर मंदिर प्रसिद्ध या प्रसिद्ध है। तो आप इसे याद रखें, answer B is the right answer. अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन है कि देलवाड़ा मंदिर कहाँ स्थित है? तो देलवाड़ा मंदिर कहाँ स्थित है? आप लोग इसे भी याद रखें, देलवाड़ा मंदिर राजस्थान में स्थित है। आप ये क्वेश्चन भी याद रखें, देलवाड़ा मंदिर राजस्थान में स्थित है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है प्रसिद्ध कामाख्या देवी मंदिर किस राज्य में स्थित है? दोस्तों ये क्वेश्चन भी इम्पोर्टेंट है, आप इस पे भी स्टार मार्क कर लीजिए। ये क्वेश्चन भी काफ़ी एग्जामों में पूछा जाता है और, अ, आर्मी के जीडी क्लर्क टेक्निकल में ये क्वेश्चन पूछा गया है, तो आप लोग इसे याद रखें कि प्रसिद्ध कामाख्या, प्रसिद्ध कामाख्या देवी मंदिर किस राज्य में स्थित है? उत्तराखंड, मध्य प्रदेश, कर्नाटक या असम? तो प्रसिद्ध कामाख्या देवी मंदिर आपका असम में स्थित है। तो आप, आप लोग इसे याद रखें, कामाख्या देवी मंदिर असम में स्थित है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, कोणार्क का मंदिर कहाँ स्थित है? तो कोणार्क का मंदिर उड़ीसा, केरल, राजस्थान या तमिलनाडु? तो कोणार्क का मंदिर उड़ीसा में स्थित है। तो आप लोग इस क्वेश्चन को भी राइट याद रखें। Answer A is the right answer. अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, ज्वालामुखी मंदिर कहाँ स्थित है? तो ज्वालामुखी मंदिर दोस्तों कहाँ स्थित है? कांगड़ा में, कोणार्क में, श्रीनगर में या गया में? तो ज्वालामुखी मंदिर है ये आपका कांगड़ा में स्थित है। तो आप इसे भी याद रखें। Answer A is the right answer. अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस शहर में स्वर्ण मंदिर स्थित है? तो आप लोग इस क्वेश्चन का आंसर तो सभी जानते होंगे, लुधियाना, चंडीगढ़, अमृतसर या दिल्ली। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा Amritsar. Answer C is the right answer. निम्न आपका स्वर्ण मंदिर अमृतसर में स्थित है, तो आपका सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला है, दक्षिणेश्वर काली मंदिर कहाँ स्थित है? तो दक्षिणेश्वर काली मंदिर क्या मुंबई में या दिल्ली में या बेंगलोर में या कोलकाता में? तो आंसर आपका answer D is the right answer, D आपका सही होगा। जो दक्षिणेश्वर काली मंदिर है ये कोलकाता में स्थित है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, अक्षरधाम मंदिर कहाँ स्थित है? दोस्तों ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस पे भी आप स्टार मार्क लगा लीजिए। ये क्वेश्चन भी exam में पूछे जाते हैं, ये वाला क्वेश्चन भी बहुत पूछा जाता है। तो क्वेश्चन है, अक्षरधाम मंदिर कहाँ स्थित है? तो अक्षरधाम मंदिर मुंबई, नई दिल्ली, कर्नाटक या कोलकाता। तो आप लोग याद रखें कि अक्षरधाम मंदिर नई दिल्ली में स्थित है। Answer B is the right answer. अच्छा दोस्तों, अगला क्वेश्चन, अग, अगला क्वेश्चन है, केदारनाथ मंदिर कहाँ स्थित है? तो इसका आंसर लगभग सभी को पता होगा कि केदारनाथ मंदिर उत्तराखंड में स्थित है। तो answer A is the right answer. अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, बद्रीनाथ मंदिर कहाँ स्थित है? तो बद्रीनाथ, केदारनाथ दोनों मंदिर जो है ये उत्तराखंड में ही स्थित हैं। तो आप लोग याद रखें, answer C is the right answer. Badrinath मंदिर आपका उत्तराखंड में स्थित है। तो बद्रीनाथ मंदिर आपका उत्तराखंड में स्थित है। Answer C is the right answer. अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, सिद्धि विनायक मंदिर कहाँ स्थित है? तो सिद्धि विनायक मंदिर नई दिल्ली, मुंबई, कोलकाता या चंडीगढ़। तो आपका सिद्धि विनायक मंदिर ये आपका मुंबई में स्थित है और भगवान गणेश की यहाँ पे पूजा की जाती है। तो answer B is the right answer. अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, गंगोत्री मंदिर कहाँ स्थित है? झारखंड, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड या हिमाचल प्रदेश? तो इसका आंसर है दोस्तों, answer C is the right answer, Gangotri मंदिर उत्तराखंड में स्थित है। अगला क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, काशी विश्वनाथ मंदिर कहाँ स्थित है? लखनऊ, वाराणसी, गोरखपुर या बक्सर? तो इसका आंसर होगा वाराणसी। तो काशी विश्वनाथ मंदिर वाराणसी में स्थित है। तो ये कहाँ है? उत्तर प्रदेश में है। आप लोग इसे भी याद रखें कि वाराणसी कहाँ उत्तर प्रदेश में है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, रामेश्वरम तीर्थ कहाँ पर स्थित है? सॉरी दोस्तों, यहाँ पे कहाँ होना चाहिए था, मैंने कहाँ कर दिया, टाइपिंग मिस्टेक हो गई, लेकिन आप लोग इसे भी याद रखें कि रामेश्वरम तीर्थ कहाँ पर स्थित है। तो रामेश्वरम जो तीर्थ है ये तमिलनाडु में स्थित है। तो आप लोग इसे याद रखें, answer B is the right answer. अगला क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, प्रेम मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो प्रेम मंदिर आपका दोस्तों ये वृंदावन मथुरा में स्थित है। तो इसे भी आप याद रखें कि प्रेम मंदिर वृंदावन मथुरा में स्थित है। तो answer C is the right answer. तो आशा करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं ऐसी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।